मानव विकास रिपोर्ट तो यहाँ पे हमें जो है मानव विकास रिपोर्ट के बारे में बताया गया है। यूएनडीपी द्वारा वर्ष 1990 से प्रतिवर्ष मानव विकास लेख ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट एसडीआर प्रस्तुत किया जाता है। मानव विकास लेख वर्ष 2015 में समाविष्ट एक सौ अट्ठासी देशों को उनके मानव विकास अंक एसडीआई मूल्य के आधार पर नीचे के सारणी के अनुसार चार विभागों में विभाजित किया गया है, जिसमें नॉर्वे जो है जीरो पॉइंट नौ सौ चौवालीस के स्थान पर है। तो यहाँ पे हमें बताया है कि यूएनडीपी द्वारा जो है 1990 में प्रतिवर्ष मानव विकास लेख, लेख जो है यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट जो है एसडीआर प्रस्तुत किया जाता है। और मानव विकास लेख के जो है वर्ष 2015 में जो है समाविष्ट एक सौ अट्ठासी देशों को उनके जो है मानव विकास अंक एसडीआई के मूल्य के आधार पर जो है यहाँ पे चारणी में उन्हें चार भागों में विभाजित किया गया है, जिसमें नॉर्वे जो है वह जीरो पॉइंट नौ सौ चौवालीस के स्थान पर है। दूसरे क्रम पर ऑस्ट्रेलिया जो कि जीरो पॉइंट नौ सौ पैंतीस और स्विट्जरलैंड जो कि जीरो पॉइंट नौ सौ तीस के क्रम तीसरे क्रम पर है। एशियाई देश सिंगापुर जीरो पॉइंट नौ सौ बारह ग्यारहवें क्रम पर है। भारत जो है जीरो पॉइंट छः सौ नौ मानव विकास अंक के साथ जो है एक सौ अट्ठासी देशों में एक सौ तीसवें के स्थान पर है, इसलिए वह मध्यम मानव विकास वाले देशों की श्रेणी में शामिल है। इस लेख में सबसे नीचे के अंक एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठासी के क्रम पर जो है नाइजर जो कि जीरो पॉइंट तीन सौ अड़तालीस है। यहाँ पर जो है आपको मानव विकास रिपोर्ट के मानव अंक के आधार पर देशों का जो वर्गीकरण किया गया है उसके विषय में बताया है कि क्रम कौन सा है, मानव विकास वाले देश कौन सा है, विभाजन का क्रम कहाँ से कहाँ तक का है और मानव विकास अंक जो है एसडीआई कौन सा है और मुख्य देश उसमें कौन कौन से शामिल किए गए हैं, जिसमें उच्चतम मानव विकास जो है एक सौ जो है एक सौ उनपचास देश क्रम तक में जो है उसका यहाँ पे विभाजन किया गया है। उसमें मानव विकास अंक जो है जीरो पॉइंट आठ सौ दो से ज़्यादा है। इसमें जो है मुख्य रूप से Norway, Australia, Switzerland, Denmark, Netherland, America वगैरह का जो समावेश होता है। उसके बाद जो है यहाँ पे उच्च मानव विकास में जो है पचास से एक सौ पाँच तक के क्रम का समावेश किया गया है, जिसमें जो है यहाँ पे मानव विकास अंक जो है यहाँ पे जीरो पॉइंट सात सौ से जीरो पॉइंट सात सौ अट्ठानवे तक जो है शामिल किया गया है। इसमें Russia, Malaysia, Iran, Sri Lanka, Mexico, Brazil, चीन, थाईलैंड और जमैका का जो है समावेश होता है। उसके बाद है मध्यम मानव विकास जिन देशों में हुआ है वहाँ पे जो एक सौ छः से एक सौ तिरालीस के जो है क्रम दिए गए हैं और इसमें जो अंक है वह जीरो पॉइंट पाँच सौ पचपन से जो है जीरो पॉइंट छः सौ अट्ठानवे तक है। इसमें जो है इंडोनेशिया, फिलीपाइंस, दक्षिण अफ्रीका, इराक और भारत है। उसके बाद बताया कि निम्न मानव विकास जहाँ पे बहुत ही कम मात्रा में मानव विकास हुआ तो वह एक सौ चौवालीस से एक सौ अट्ठासी के बीच है, जिसका जो यहाँ पे अंक जीरो पॉइंट पाँच सौ पचास से भी नीचे है और इसमें जो है केन्या, पाकिस्तान, नाइजीरिया, जिम्बाब्वे और नाइजर जैसे देशों का समावेश होता है। भारत का मानव विकास अंक जो है वर्ष 1990 में जीरो पॉइंट चार सौ अट्ठाईस, वर्ष 2000 में जीरो पॉइंट चार सौ छियानवे, वर्ष 2010 में जीरो पॉइंट पाँच सौ छियासी और वर्ष 2014 में जीरो पॉइंट छः सौ चार था।
और वर्ष 2015 में जो है जीरो पॉइंट छः सौ नौ हुआ। इस प्रकार से जो इसमें क्रमशः सुधार होता जा रहा है। तो यहाँ पे आपको जो है सभी देशों के जो यहाँ पे नाम और क्रम वगैरह बताए गए हैं। मानव विकास रिपोर्ट 2015 में भारत और उसके पड़ोसी देशों का स्थान जो है मानव विकास में कौन-कौन सा था उसके विषय में बताया है। तो यहाँ पे बताया कि इस ईयर में जो है 2015 में भारत का 130 नंबर पे स्थान था, जो कि जीरो पॉइंट छः सौ नौ के साथ था। मानव विकास रिपोर्ट वर्ष 2015 में भारत और पड़ोसी देशों का स्थान, भारत के पड़ोसी देश में श्रीलंका, चीन, मालदीव की स्थिति भारत से भी अच्छी, अधिक अच्छी है और ये मानव विकास अंकों में भारत से जो है ऊपर के क्रम पर आते हैं। तो यहाँ पे हमें बताया कि भारत के जो यहाँ पे नज़दीक के देश जो है, पास के पड़ोसी देश, उसमें जो है ऑस्ट्रेलिया वगैरह का समावेश होता है, श्रीलंका, चीन और मालदीव का, और इनका जो मानव विकास अंक है वह भारत से ऊपर के क्रम पर आता है। भूटान, बांग्लादेश, नेपाल, पाकिस्तान, म्यांमार और अफगानिस्तान है, ये देश भारत के नीचे के क्रम पर आते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको यह बताया गया है कि भारत और विश्व के पाँच जो है प्रथम पाँच देशों में मानव विकास अंक और निर्देशकों की जो तुलना की गई है वह आपको यहाँ पे बताई गई है। मानव विकास के सक्षम चुनौतियाँ, तो मानव विकास रिपोर्ट में प्रथम पाँच देशों की तुलना करने पर पता चलता है कि भारत को सभी निर्देशक स्वास्थ्य, शिक्षण और आय यानी प्रति व्यक्ति आय और राष्ट्रीय आय के क्षेत्र में अनेक मंजिल तय करनी बाकी है। मानव विकास का देश में देश के निर्जीव भौतिक साधनों के साथ नहीं अपितु संजीव मानव सजीव मानव संपदा के विकास के साथ सीधा संबंध है। तो यहाँ पे हमें बताया कि इस रिपोर्ट के अनुसार हमें यह पता चलता है कि भारत को जो यहाँ पे निर्देशक स्वास्थ्य, शिक्षण और आय प्रति व्यक्ति आय वगैरह में जो है काफ़ी विकास करना भी बाकी है। और यहाँ पे जो मानव विकास है वह निर्जीव और भौतिक वस्तुओं के साथ नहीं परंतु जो है जीवन जो है सजीव मानव संपदा के साथ सीधा संबंध है। मानव वर्ष अंक में मानव विकास की प्रगति में बाधक जो चुनौतियाँ दर्शाई गई है, जिन पर विशेष बल दिया जा रहा है, उनमें है स्वास्थ्य में सुधार होना चाहिए, लैंगिक समानता होनी चाहिए जिसमें कि स्त्री पुरुष की समानता और महिला सशक्तिकरण। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले जो है आरोग्य के विषय में बताया गया है। आरोग्य तो स्वास्थ्य व्यक्ति के जीवन के लिए अति आवश्यक और कीमती पूंजी है। व्यक्ति का परिवार, सामाजिक जीवन उत्तम बने, इसके लिए सबसे पहले जो है उसका स्वास्थ्य अच्छा रहे, यह सबसे महत्वपूर्ण होता है कि किसी भी व्यक्ति का जो स्वास्थ्य है वह जो है स्वस्थ रहना चाहिए। भारत सहित विकासशील देशों में देशों ने अपनी जो है स्वास्थ्य नीतियों के अंतर्गत जनसंख्या वृद्धि, सामान्य रोग, कुपोषण, अपंगता, एड्स जैसे संक्रमित रोग, मानसिक रोग और उससे संबंधित मुद्दों पर केंद्रित जो है ध्यान केंद्रित किया है। तो यहाँ पे हमें बताया कि भारत और उसके साथ जो भी विशाल विकासशील देश है उन सभी ने जो है यहाँ पे जनसंख्या वृद्धि जो हो रही है देश में, फिर सामान्य रोग हो रहे, काफ़ी लोग कुपोषण के शिकार हो रहे हैं, अपंगता हो रही है देश में और संक्रमित रोग जैसे जो है इन सभी पर जो है इन मुद्दों पर यहाँ पे उन लोगों ने ध्यान केंद्रित किया है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में किए गए खर्च जो है मानव जीवन की गुणवत्ता बढ़ाने के लिए है, ऐसा नहीं है, परंतु मानव संसाधन विकास का एक निवेश है। भारत में स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रगति हुई है। बाल टीकाकरण कार्यक्रम ओपीवी यानी कि पोलियो के लिए जो है बीसीजी, क्षय के लिए जो है हेपेटाइटिस बी और जो है यहाँ पे जहरी पीलिया, डीपीटी के लिए जो है डिप्थीरिया, काली खांसी के लिए टीका और खसरा, एमएमआर और टाइफाइड विरोधी टीका बालकों को देने से बाल स्वास्थ्य और बाल मृत्यु दर में काफ़ी सुधार लाया जा सकता है। आयोडीन जो है यहाँ पे आयोडीन, विटामिन और लौह तत्व की कमी के विरुद्ध भी अभियान चला रहे हैं। हम प्लेग, चेचक, रक्तपित्त और पोलियो निर्मूल कर रहे हैं। खांसी जो है खसरा, छोटी चेचक और जो है मलेरिया, डेंगू, पोलियो, कोढ़, क्षय, डायबिटीज़ और कैंसर, हृदय रोग आदि पर नियंत्रण पाया जा सका है। तो यहाँ पे हमें बताया कि कई सारे जो यहाँ पे बीमारी वगैरह के टीका भी है वह उपलब्ध करवाया गया है। छोटे बच्चों के लिए जो टीकाकरण की पॉलिसी जो है वह अपनाई गई है। और जैसे कि प्लेग और जो है न्यूमोनिया, चेचक वगैरह इन सब जो है रोगों को नियंत्रण में भी लाया जा सका है। परिणाम स्वरूप जो है मनुष्य लंबा, तंदुरुस्त और स्वस्थ जीवन जी रहे हैं। जन्म दर, मृत्यु दर, बाल जो है बाल मृत्यु दर में जो है कमी दर्ज हुई है। औसत आयु भी बढ़ी है लोगों की। इसके उपरांत भारत में जो है कई राज्यों में जनसंख्या वृद्धि दर घटाने के लिए जो है उचित जन्म दर घटाना यह स्वास्थ्य के लिए महत्वपूर्ण लक्ष्य बन रहा है। जलजन्य रोग, श्वसन रोग और कुपोषण ने जनसंख्या के लिए समस्या भी उत्पन्न की है। तो यहाँ पे हमें बताया कि जलजन्य यानी कि जो पानी से संबंधित रोग वगैरह होते हैं, श्वसन के रोग हैं और कुपोषण ने जो है जनसंख्या के लिए भी समस्या यहाँ पे उत्पन्न की है। महिलाओं और बालकों और गरीब लोगों के लिए पोषक तत्वों की कमी, मूलभूत खनिजों, कुछ विटामिन और प्रोटीन की कमी स्त्रियों और बालकों के अवरुद्ध विकास के लिए मुख्य जिम्मेदार है। पर्यावरणीय प्रदूषित और जहरी पदार्थों का उद्भव दैनिक जीवन में नई चुनौती है। बढ़ते हुए शहरीकरण से घनी बस्तियों में जो है नई स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए भी समस्या उत्पन्न कर रही है। इन नई चुनौतियों से निपटने के लिए पहले के स्वास्थ्य जो है कार्य सूचियों में विशेष ध्यान और परिवर्तन करना अनिवार्य है। तो यहाँ पे हमें बताया कि महिलाओं, बालकों और गरीब लोगों के लिए जो पोषक तत्वों में काफ़ी कमी हो रही है, उनको मूलभूत खनिज वगैरह प्राप्त नहीं हो रहे, कुछ विटामिन, प्रोटीन वगैरह की जो कमी है, जिससे जो स्त्री और बालकों के जो विकास के लिए अवरुद्ध और यह मुख्य जवाबदार कारक बन रहे हैं। तो पर्यावरणीय प्रदूषण और जहरी पदार्थों का जो है यहाँ पे उद्भव हमारे दैनिक जीवन में एक नई चुनौती स्वरूप है और जो शहरीकरण बढ़ रहा है, जिससे घनी बस्तियों में जो है स्वास्थ्य सुविधाओं के लिए भी समस्या उत्पन्न हो रही है और इन नई चुनौतियों से निपटने के लिए जो है कई सूचियों पर भी ध्यान दिया गया है, उसमें परिवर्तन करना भी अनिवार्य हुआ है।
लैंगिक समानता, स्त्री पुरुष समानता। तब आगे हमें जो यहाँ पे लैंगिक समानता के बारे में बताया गया है। भारत का संविधान सभी नागरिकों को समानता और न्याय का वचन देता है। 2011 की जनगणना की रिपोर्ट के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या जो है अड़तालीस पॉइंट छियासी प्रतिशत स्त्रियाँ और इक्यावन पॉइंट चौपन प्रतिशत जो है यहाँ पे पुरुष है। इस दृष्टि से देखें तो भारत ही नहीं अपितु तो विश्व के किसी भी राष्ट्र की प्रगति और विकास में मानव संसाधन के रूप में स्त्रियों की भूमिका अग्रगण्य है। परंतु स्त्री पुरुष की जैविक जो है जैविक भिन्नता के साथ सामाजिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से स्त्रियों की देखरेख और अपेक्षाएँ अलग होने के कारण दोनों के विकास के पथ भी अलग रहे हैं। आज भी कई महिलाएँ घर काम करती रहती है, रसोई में खाना बनाती है, बालकों की देखभाल करती है। उनका आर्थिक उपार्जन या राष्ट्रीय आय में कोई हिस्सा नहीं माना जाता है। तो यहाँ पे हमें बताया कि भारत के संविधान में जो है सभी नागरिकों को एक समान रूप से जो है समानता और जो प्राप्त हो न्याय, इसका वचन दिया गया है। और 2011 की जनगणना के अनुसार जो है हमारे देश में अड़तालीस पॉइंट छियालीस प्रतिशत स्त्रियाँ है और इक्यावन पॉइंट चौपन प्रतिशत जो है पुरुष है। इस दृष्टि से देखें तो भारत में जो है किसी भी राष्ट्र की प्रगति में जो है स्त्रियों का अग्रगण्य स्थान होता है। और आज भी हमारे भारत की जो है कुछ स्त्रियाँ जो है यह खाना बनाती है, घर में बच्चों की देखभाल करती है, इस प्रकार से ही कार्य करते हैं। उनका जो है हमारी राष्ट्रीय आय में कोई भी हिस्सा नहीं होता है। स्त्रियों को परिवार में कोई निर्णय लेने का अधिकार भी नहीं दिया जाता है। स्वास्थ्य की अपूर्ण देखभाल तथा शिक्षण और आर्थिक अधिकार से उन्हें वंचित रखा जाता है कि उन्हें जितना आर्थिक अधिकार प्राप्त होना चाहिए वह भी नहीं होता, उनका जो शिक्षण है वह भी पूर्ण नहीं करवाया जाता है और स्वास्थ्य के विषय में भी जो है खास ख्याल नहीं रखा जाता है। पुत्र पुत्री के वस्त्र में, खेल में, अध्ययन में के अवसरों में, भोजन में, घूमने फिरने में, आचार विचार और व्यवहार में पुत्री को विभिन्न भेदभाव सहन करने पड़ते हैं। तो यहाँ पे हमें बताया कि अधिकतर परिवारों में जो है पुत्र पुत्री के जो है यहाँ पे वस्त्र में, उनके खेल में, अध्ययन में वगैरह में जो है काफ़ी अलग तरह से जो है व्यवहार किया जाता है और जो यहाँ पे भेदभाव जो है वह पुत्रियों को सहन करने पड़ते हैं। महिलाओं में साक्षरता का निम्न प्रमाण होने से स्त्रियाँ बाल विवाह, पर्दा प्रथा, दहेज प्रथा तथा अनेक सामाजिक कुरिवाज का भोग बनती रही है। समाज में भ्रूण हत्या, नीचा आदर भाव, पुत्र जन्म की चाहत, सामाजिक परंपराएँ और लैंगिक भेदभाव के कारण स्त्रियाँ को ही अन्याय का भोग बनना पड़ता है। आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक और धार्मिक क्षेत्र के अवसर तथा निर्णय जो है वह प्रक्रिया में असमानता दिखाई देती है। तो यहाँ पे हमें बताया है कि महिलाओं में जो है साक्षरता का प्रमाण कम होता है, वे अधिक जो है पढ़ी लिखी नहीं होती, जिसकी वजह से जो है बाल विवाह, पर्दा प्रथा, दहेज प्रथा जैसे हमारे समाज में जो भी कुरिवाज है उनके वे भोग बनती जा रही है। और समाज में जो यहाँ पे भ्रूण हत्या की जाती है, नीचा आदर भाव स्त्रियों को प्राप्त होता है और लोगों को जो है पुत्र जन्म की चाहत होती है और कुछ सामाजिक रीति रिवाज परंपराएँ वगैरह होती है। इस प्रकार से जो है इन सभी जो है अन्याय का भोग स्त्रियों को बनना पड़ता है।
आर्थिक, राजनीतिक, सामाजिक, सांस्कृतिक क्षेत्र में जो है तथा उसमें निर्णय में जो है उनका कोई भी हमें अवसर देखने को जो है उनका कोई भी जो है यहाँ पे हमें प्रक्रिया में यहाँ पे असमानता दिखाई देती है। तो यहाँ पे जो है आपको भारत में स्त्री पुरुष समानता का जो है यहाँ पे सांख्यिकी विश्लेषण जो है वह बताया गया है। 2015 की रिपोर्ट के अनुसार आपको यह जानकारी दी गई है। भारत में अधिकांश राज्यों में उच्च पद, ऊंची आय, अधिक लाभ, अधिक वेतन मिलते हो ऐसे कार्यालय, ऐसे जो है कार्यों वाले उद्योग और नौकरियों में पुरुषों का वर्चस्व है। संसद में महिला सांसदों का अनुपात मात्र 12.2 प्रतिशत जितना ही है। संसद, विधानसभा, वरिष्ठ अधिकारी, मैनेजर, कंपनी डायरेक्टर, व्यवसायिक और केमिकल जो है टेक्निकल क्षेत्र में महिलाओं का निम्न प्रमाण और स्त्री पुरुष में जो है स्पष्ट रूप से भेदभाव पाया जाता है। तो यहाँ पे हमें बताया कि भारत में जो है अधिकांश राज्यों में जो उच्च पद होते हैं, ऊंची आय वगैरह होती है, अधिक लाभ होता है, ज़्यादा जो है वेतन होता है, ऐसे कार्यों वाले जो है उद्योग उसमें हमें पुरुषों का जो है यहाँ पे वर्चस्व देखने को मिलता है। संसद में जो महिला सांसदों का अनुपात जो है मात्र बारह पॉइंट दो प्रतिशत जितना ही है। संसद, विधानसभा, अधिकारी, मैनेजर वगैरह जो है टेक्निकल क्षेत्र में महिलाओं का निम्न प्रमाण देखने को मिलता है। साथ ही हमें स्त्री पुरुष का भेद भी वहाँ पे देखने को मिलता है।